नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel stock experts में। और जी हाँ दोस्तों, आपने सही पढ़ा है थंबनेल पे, क्या TTML एक बार फिर से चालीस रुपये के प्राइस पे हमें देखने मिल सकता है कि नहीं, और क्या पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं अभी के लिए कि TTML वापस से चालीस रुपये के प्राइस पे जाएगा। ये सभी चीज़ें दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप TTML को दोस्तों फॉलो करते हैं, क्योंकि अगर आप ऑलरेडी अगर आप हमारे चैनल पे देखते होंगे या फॉलो करते आ रहे होंगे तो TTML से रिलेटेड दोस्तों हम ऑलरेडी वीडियो बनाते रहते हैं। और इस शेयर ने दोस्तों जब ये सात रुपये पे था तब से हम इसे फॉलो कर रहे हैं और इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। सो यहाँ पे आज दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जेन्युइन न्यूज़ क्या है और क्या दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें टेक्निकल एनालिसिस के ज़रिए कहाँ पे TTML का कारवां रुकेगा, जो लोअर सर्किट दोस्तों पिछले पाँच दिनों में लग रहा है TTML में, इसका कारवां कहाँ तक रुकेगा और क्या होगा दोस्तों आगे, ये सारी चीज़ें आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप TTML को दोस्तों फॉलो करते हैं, इसमें इन्वेस्टेड हैं, तो ये वीडियो ज़रूर देखें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। और दोस्तों जैसे कि आपने थंबनेल पे पढ़ा है कि TTML क्या चालीस रुपये के प्राइस पे पहुंचेगा। सो इसके पीछे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको रीज़न बता देना चाहूँगा कि क्या रीज़न्स हो सकते हैं कि TTML वापस से चालीस रुपये के प्राइस पे पहुँच सकता है या नहीं पहुँच सकता है। हाल ही के दिनों में दोस्तों अगर आप देखेंगे तो अभी एक TTML से रिलेटेड न्यूज़ आई थी जिसे हमने कवर किया था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दोस्तों जो स्पेक्ट्रम चार्जेस होते हैं और जो एजीआर से रिलेटेड इनका मामला था उसे इनके दोस्तों इक्विटी शेयर्स में सुलटाने की बात की है। यानी कि दोस्तों इन तो अगर हम देखें तो TTML में गवर्नमेंट एक हिस्सा लेगी जो कि लगभग दोस्तों चालीस रुपये के हिसाब से था। और वो दोस्तों अगर हम देखें तो दो तीन महीने पुरानी बात है, दो तीन महीने पहले ही ये गवर्नमेंट से डील हो गई थी, लेकिन यहाँ पे दोस्तों अभी तक tata group का कोई फैसला आया है नहीं। सो यहाँ पे अगर हम देखें दोस्तों तो 40 या इकतालीस रुपए के प्राइस से गवर्नमेंट ने लगभग लगभग 10 परसेंट के आसपास का स्टेक का मांग किया है TTML के शेयर में। और इसीलिए दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो TTML के शेयर में हमें काफ़ी लोअर सर्किट देखने मिला। इसका जो 52 वीक हाई था टू एटी नाइन रुपीज़, वहाँ से दोस्तों अगर हम देखें तो इसमें हमें लोअर सर्किट देखने मिला। और लगभग लगभग दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इसने अपना 52 वीक हाई से लगभग लगभग 25 परसेंट तक दोस्तों अभी तक ये लोअर सर्किट में लग चुका है, 25 परसेंट लॉस हो चुका है इन्वेस्टर्स को। वेल यहाँ पे अगर हम देखें दोस्तों तो कुछ टेक्निकल एनालिसिस की भी बात करेंगे और क्या पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं कि TTML चालीस रुपये पे पहुंचेगा या उससे ऊपर भी ट्रेड करेगा। सो ये सारी चीज़ें दोस्तों मैं आपसे डिस्कस करूंगा।
सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा जो इसका 52 वीक हाई था वो 290 रुपीज़ था और फ़िलहाल अगर हम आज के दिन भी देखें तो दो सौ तेरह रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। ट्रेड क्या कर रहा है दोस्तों, अगर हम देखें तो लोअर सर्किट में लगा है, लगभग लगभग एक करोड़ के आसपास ऑर्डर लगा हुआ है। और मार्केट में दोस्तों दो तरह के दी जा रही हैं TTML को लेके। पहली बात तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो इसमें एक करेक्शन देखने मिल रहा है। एक यहाँ पे तर्क ये दिया जा रहा है कि TTML में हमें करेक्शन देखने मिल रहा है और एक हिसाब से दोस्तों ये सही भी हो सकता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे सो ऑलमोस्ट इसने अपने लास्ट जो दोस्तों इसका वन फिफ्टी फोर रुपीज़ का प्राइस था उसके बाद से ये डायरेक्ट दोस्तों 88.29 यानी कि लगभग 90 परसेंट के आसपास ग्रो किया था और उसके बाद से हमें इसमें गिरावट देखने मिली। तो यहाँ पे एक करेक्शन की भी बात हो सकती है। और दूसरा दोस्तों जो गवर्नमेंट का यहाँ पे न्यूज़ आया कि गवर्नमेंट इसमें फोर्टी रुपीज़ के हिसाब से अपना स्टेक लेगी जो कि लगभग 10 परसेंट के आसपास है। सो ये दोनों न्यूज़ दोस्तों मिला के अगर हम देखें तो TTML को असर कर रहा है और पिछले पाँच छः दिनों से अगर हम देखें तो यही दोस्तों इसे नीचे लोअर सर्किट पे लेके आ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम देखें तो इन्वेस्टर्स के मन में अभी भी दोस्तों उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें, TTML को सेल करें या इसे दोस्तों होल्ड करके रखे रहें। तो सबसे पहली बात तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको टेक्निकल एनालिसिस के ज़रिए समझाने की कोशिश करता हूँ कि क्या, कब और कैसे TTML का अभी भी जो दोस्तों ये लोअर सर्किट का कारवां है ये टूट सकता है और वापस एक बार फिर से TTML upper circuit में जा सकता है। और यहाँ पे दोस्तों रीज़न भी साफ़ है। अगर मैं आपको TTML के बारे में बताऊँ तो TTML को दोस्तों टाटा के द्वारा बैक किया गया है, tata group के द्वारा। और नॉर्मली अगर आप TTML का बिज़नेस भी देखेंगे दोस्तों तो टेलीकॉम इंडस्ट्री से शिफ्ट करके इसे बी टू बी सेक्टर में ला दिया गया है, यानी कि बिज़नेस टू बिज़नेस। और ये काफ़ी अच्छी बात, काफ़ी अच्छा स्टेप लिया गया था टाटा के द्वारा, tata group के द्वारा, जिसके वजह से TTML के शेयर में दोस्तों हमें लगातार Upper Circuit देखने मिला, जो कि सात रुपये से दो सौ नब्बे रुपये तक था। और ये काफ़ी अच्छा दोस्तों था। अगर हम देखें तो शेयर मार्केट में ऐसी शेयर्स के रिटर्न दोस्तों जल्दी मिलते नहीं हैं। सो, आइए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली अगर हम देखें तो टेक्निकल एनालिसिस के ज़रिए जो TTML है दोस्तों उसका लोअर सर्किट कब टूट सकता है। तो ये सबसे पहले दोस्तों अगर हम देखें तो ये वन एटी नाइन रुपीज़ के आसपास अगर हम देखें तो यहाँ से TTML वापस ऊपर जाना स्टार्ट हो सकता है। और ये दोस्तों कब होगा, जब पहला वाला दोस्तों जो मैंने आपको तर्क बताया कि यहाँ पे जो करेक्शन है TTML में वो करेक्शन दिखा रहा है TTML। अगर इसमें दोस्तों करेक्शन होगा तो वन एटी नाइन रुपीज़ से TTML वापस से उठ सकता है, क्योंकि यहाँ से दोस्तों अगर हम देखें तो लास्ट टाइम जब इसने इसे ब्रेकआउट किया था, यहाँ पे ये ब्रेकआउट लेवल हुआ था दोस्तों। यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस में कुछ टर्म्स होते हैं और ब्रेकआउट काफ़ी अच्छा माना जाता है। ब्रेकआउट दोस्तों यहाँ पे वन एटी नाइन रुपीज़ के आसपास TTML के शेयर ने दिया था, उसके बाद से दोस्तों लगभग दो सौ नब्बे के आसपास गया था।
सो, अगर अगर हम देखें दोस्तों तो वन एटी नाइन रुपीज़ के आसपास वापस से इन्वेस्टर्स यहाँ पे पैसा लगाना स्टार्ट कर सकते हैं और मे बी TTML यहाँ से ऊपर जाना भी स्टार्ट हो सकता है। वेल, इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ये दोस्तों जो मूविंग एवरेज की लाइन है ये भी लगभग लगभग वन एटी नाइन रुपीज़ के आसपास आके रुकती है। और यहाँ पे दोस्तों अगर हम आरएसआई की भी बात करें तो ये भी अभी 50 पे चल रहा है और जैसे ही दोस्तों ये 40 के नीचे जाता है तो ये ओवरसोल्ड कैटेगरी में चला जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों काफ़ी अगर हम देखें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट बन जाता है कि TTML में भी यहाँ से Upper Circuit में जाए। पहला दोस्तों ये 189 पे होगा और दूसरा अगर हम देखें तो 154 या 144 दोस्तों यहाँ पे होगा, लगभग लगभग ये रहा 146 रुपीज़ के प्राइस पे। यहाँ पे भी मैं एक लाइन मार्क कर देता हूँ, ये देखिए दोस्तों लगभग ऐसे 146 से दोस्तों 189, ये दोस्तों ये जो लेवल है ये चालीस रुपये का जो दोस्तों लेवल है 40 पॉइंट्स का, यहाँ पे TTML के हाई पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं कि ये लोअर सर्किट से Upper Circuit में चला जाए। और ये कब जाएगा दोस्तों ये भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों जो गवर्नमेंट की न्यूज़ आई थी कि गवर्नमेंट इसमें चालीस रुपये के हिसाब से स्टेक बाय करेगी, लगभग आठ परसेंट के आसपास, नौ परसेंट के आसपास गवर्नमेंट का स्टेक इसमें आ रहा है। बाय नहीं करेगी दोस्तों, यहाँ पे मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, इनके जो स्पेक्ट्रम चार्जेस हैं, एजीआर रिलेटेड ड्यूज़ हैं, उससे दोस्तों यहाँ पे भरपाई होएगी। सो चालीस रुपये के हिसाब से गवर्नमेंट ले रही है, लेकिन यहाँ पे tata group ने भी दोस्तों अभी तक हार नहीं माना है। उन्होंने इस फैसले पर दोस्तों अभी तक राज़ी हुए नहीं है tata group. सो यहाँ पे दोस्तों अभी तक कोई कंफर्मेशन आया नहीं है, ये भी आप जान लीजिए। अगर tata group के द्वारा दोस्तों ये कंफर्मेशन आता है कि गवर्नमेंट को चालीस रुपये के हिसाब से स्टेक दिया जाएगा नौ परसेंट के आसपास, सो यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ बनती है और ये जो टेक्निकल एनालिसिस है दोस्तों ये तब फेल हो जाएगा। और मे बी हमें दोस्तों शेयर अगर हम देखें TTML का तो वो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आता हुआ ज़रूर नज़र आ सकता है। यहाँ पे दोस्तों ये सिर्फ पॉसिबिलिटीज़ हैं, यहाँ पे ये भी मैं आपको बता देना चाहूँगा, ये कुछ पॉसिबिलिटीज़ हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। पहले तर्क के हिसाब से अगर हम जाएँ, अगर यहाँ पे करेक्शन ही हमें अगर TTML में देखने मिल रहा है सो यहाँ पे हाई पॉसिबिलिटीज़ हैं कि वन एटी नाइन रुपीज़ जो कि लगभग लगभग दोस्तों दो से तीन दिनों में हमें देखने ज़रूर मिल जाएगा। 189 से 146 ये दोनों भी, ये जो दोस्तों डिस्टेंस है, ये दो डिस्टेंस के बीच में TTML में Upper Circuit या ट्रेडिंग देखना दोस्तों हमें स्टार्ट हो जाना चाहिए। और अगर दोस्तों यहाँ पे हाई पॉसिबिलिटीज़ हैं कि यहाँ पे हो जाएंगी तो यहाँ पे वापस से TTML में हमें दोस्तों Upper Circuit देखने मिल सकता है। बट ये भी दोस्तों पॉसिबिलिटीज़ है कि अगर tata group दोस्तों गवर्नमेंट को चालीस रुपये के हिसाब से स्टेक दे देती है सो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स को मे बी TTML सौ रुपये के आसपास भी देखने मिल सकता है या उससे नीचे भी दोस्तों हमें ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है।
अब इसके पीछे दोस्तों अगर मैं आपको रीज़न बताऊं तो रीज़न बिल्कुल साफ़ है। अगर आप देखेंगे दोस्तों, जब गवर्नमेंट को चालीस रुपये के हिसाब से स्टेक दिया जा सकता है, सो इतने हाई प्राइस पे कोई ट्रेड दोस्तों क्यों लेगा, कोई investor इतने हाई प्राइस पे क्यों इन्वेस्ट करना चाहेगा। ये सिंपल सा दोस्तों फॉर्मूला बनता है जिसके वजह से इन्वेस्टर्स के मन में दोस्तों यहाँ पे घबराहट सी आ रही है और इसी के वजह से यहाँ पे इसमें हाई सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। ये दोस्तों दो तीन चीज़ें हैं जो आप ध्यान में रख सकते हैं। बाकी अगर हम TTML as a company के हिसाब से देखें तो इसका फ्यूचर दोस्तों हमें काफ़ी अच्छा देखने मिल रहा है। फ़िलहाल के लिए अगर हम देखें तो इन्होंने जो अपना दोस्तों बिजनेस शिफ्ट किया है बी टू बी, इसके वजह से इनके दोस्तों अगर आप investor सेगमेंट में जाएंगे तो एफ I I की दोस्तों जो इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ी हुई है, जो कि लगभग दोस्तों अगर आप देखेंगे जून 2021 में 0.01 थी और अभी दिसंबर 2021 में दोस्तों अगर आप देखेंगे तो 0.79 है। और मे भी दोस्तों अभी का जो इनका रिज़ल्ट आएगा इसमें भी हमें इसमें दोस्तों काफ़ी इंक्रीज़ देखने मिल सकता है। दूसरी बात दोस्तों अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पे जो TTML है दोस्तों ये भी प्रॉफिटेबल बिजनेस में आ सकता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो इनका जो सबसे ज़्यादा एक्सपेंस था दोस्तों, जो ये एक्सपेंस करते थे वो था इनका इंटरेस्ट, जो कि 389 करोड़ रुपीस के आसपास यानी 400 करोड़ के आसपास था। और कंपनी दोस्तों लगभग लगभग सेल्स 270 करोड़ के आसपास करती थी। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो सेल्स से ज़्यादा इंटरेस्ट ये चुकाते थे, लेकिन वो दोस्तों अब इन्हें देना नहीं पड़ेगा, जो कि डायरेक्टली दोस्तों इनके बैलेंस शीट और क्वार्टरली रिजल्ट पे अफेक्ट करेगा और इन्हें प्रॉफिटेबल बिजनेस में ला सकता है। तो ये दोस्तों दो तीन चीज़ें हैं जो TTML as a business, यानी कि अगर हम देखें tata teleservices maharashtra limited जो दोस्तों है, जो इसे जो इसका नाम बदल के tata teleservices business services किया गया है, इसे प्रॉफिटेबल में ला सकता है और ये इसके इन्वेस्टर्स के लिए एज अ लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छी बात होगी, क्योंकि tata group दोस्तों जो शेयर है tata group के, ये काफ़ी अच्छी बात है। सो अभी के लिए अगर हम देखें तो ये एक दो सिनेरियो है जिसके वजह से TTML में लोअर सर्किट हमें देखने मिल रहा है। यहाँ पे दोस्तों एक बात और मैं आपसे कहना चाहूँगा, आज की वीडियो में जो भी हमने आपसे शेयर किया है ये कोई दोस्तों सच नहीं है, ये सिर्फ कुछ पॉसिबिलिटीज़ हैं जो TTML के साथ हो सकती हैं, हाई पॉसिबिलिटीज़ हैं। शेयर मार्केट में दोस्तों कब क्या होगा ये कोई डायरेक्टली आपको बता नहीं सकता है। बाकी यही दोस्तों आज के ये वीडियो में हमें आपको बताना था। ये एक educational content है, कोई भी इन्वेस्टिंग एडवाइस दोस्तों हम आपको दे नहीं रहे हैं। अपनी रिसर्च आप ज़रूर कीजिए और अपने हिसाब से दोस्तों आप फैसला लीजिए। इसी के साथ ये वीडियो हम समाप्त करेंगे। अगर ये वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों आप अपने प्रश्न भी पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।